हेलो दोस्तों, अगर आप भी भरवा भिंडी, भरवा बैगन, भरवा करेला खाने के बहुत ही ज़्यादा शौकीन हैं और या फिर कोई अचार आप बनाने की सोच रहे हैं तो मैं आपको एक ख़ास मसाले की रेसिपी दे रही हूँ जो कि मेरी मम्मी की रेसिपी है, आप लोगों के साथ में मैं शेयर कर रही हूँ। तो देर न करते हुए चलिए हम रेसिपी वीडियो बनाना शुरू करते हैं। और आप लोग new हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर मैंने जो है खड़े साबुत जो है धनिया लिया है। धनिया लगभग मैंने डेढ़ सौ ग्राम लिया है। तो अभी मैं बहुत थोड़ा मसाला बना रही हूँ और जितना मसाला का रेशियो है ना मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग वहाँ पर से तो आप लोग जो है विज़िट कर लीजिएगा। और यहाँ पर ये देखिए हमने लिया है सौंफ, तो हमने यहाँ पर 50 gram shof लिया है दोस्तों। और जो भी हमने मसाले को यूज़ किया है ना, सारे मसालों को हमने पहले से साफ़ करके ले लिया है अच्छी तरीके से। अब इसे भी हम इसमें डाल देते हैं दोस्तों। अगर ये अचार का मसाला, ये bharva masala जो हम आपको बता रहे हैं, अगर आप इस तरीके से रेशियो से बनाएंगे तो बिल्कुल भी आपका मसाला ख़राब नहीं होगा। महीनों आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। दो चम्मच मैंने इसमें डाल दिए हैं मेथी के दाने और एक चम्मच हमने यहाँ पर लिया हुआ है मंगरेला, जिसे आप लोग कलौंजी सीड भी कहते हैं। अब मैं आपको एक ख़ास सीक्रेट चीज़ बताने जा रही हूँ जिससे कि आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होता है, जो कि मेरी मम्मी का बताया हुआ सीक्रेट है। ये देखिए यहाँ पर हमने लिया है राई के दाने और ये mustard seed, इसे आपको एक चम्मच यहाँ पर इस्तेमाल करना है। डेढ़ सौ ग्राम के हिसाब से यहाँ पर आपको एक चम्मच इसे इस्तेमाल करना है।
अब हमने यहाँ पर लिया हुआ है कुछ खड़ी साबुत मिर्ची। तो मिर्ची को भी हम यहाँ पर मसाले के हिसाब से ही ले रहे हैं। अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो उस हिसाब से आपको मिर्ची को लेना है। और मिर्ची को इस्तेमाल करने से पहले सारी मिर्चियों को थोड़ा सा बीच से तोड़ करके देख लीजिएगा कि मिर्ची ख़राब ना हो। और कढ़ाई मैंने यहाँ पर चढ़ा दिया था दोस्तों गर्म होने के लिए। अब इस मसाले को हमें धीमी आंच पे भुनना है तब तक कि जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और धनिया का कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। अब यहाँ पर गैस के फ्लेम को हमने बंद कर दिया है और मसाला हमारा भून चुका है, तो इसमें हमने मिर्ची को भी इसमें डाल दिया है। एक से दो सेकंड के लिए मिर्ची को भी हम अच्छी तरीके से पहले भून लेंगे।
आप इसे किसी भी भरवा करेला, भिंडी, बैगन और अचार बना रहे हो तो आप इसे आम के अचार में या नींबू के अचार में, कोई भी अचार में आप मसाले को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा मसाला अब अच्छी तरीके से भून चुका है, तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। और मसालों को हल्का सा ठंडा होने दीजिएगा, उसके बाद आप इसको पीस लीजिएगा। मतलब पूरी तरीके से ठंडा भी ना हो, हल्का सा ये गुनगुना रहे, तभी आप इसे पीस लीजिएगा। ज़्यादा गर्म पीसेंगे दोस्तों तो आपका जो मिक्सर का जार है ना वो बहुत ज़्यादा हीट हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मसाला हमारा गुनगुना ही है। अब इसे हम पीस लेते हैं। यहाँ पर मसाला हमने पीस करके दोस्तों तैयार कर लिया है। अब इसमें डालते हैं एक ख़ास सीक्रेट चीज़ है, ये है दोस्तों तलावी हींग। थोड़ा सा यहाँ पर हम डाल देंगे तलावी हींग और इसके साथ फिर से एक बार इसको चला लेंगे मसाले के साथ। तो यहाँ पर ये देखिए हमारा मसाला बनकर तैयार है।
दोस्तों, ये मसाला ना बहुत ही ज़्यादा जायकेदार, स्वादिष्ट और हम जब भी आपको भरवा बनाएंगे या अचार बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा और खुशबू तो इतनी अच्छी आ रही दोस्तों कि मैं आपको क्या बताऊं। तो इसमें आप हींग ज़रूर ऐड करिएगा। ये है मेरी माँ की सीक्रेट। अगर आप इस तरह के अचार बनाते हैं तो बिल्कुल भी अचार का मसाला ख़राब नहीं होता है और आपका ये मसाला लॉन्ग टाइम तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो मसाले को अब थोड़ा सा ठंडा होने देंगे दोस्तों, उसके बाद हम स्टोर करेंगे और मसालों का पूरा रेशियो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप लोग वहां से ज़रूर विजिट कर लीजिएगा। और रेसिपी अगर पसंद आई हो आज की तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कैसी लगी और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।